मंगल ग्रह के वृषभ राशि में प्रवेश से चार राशियों को मिलेगा अपार लाभ। मंगल ग्रह 12 जुलाई 2024 शुक्रवार को शाम सात बजकर बारह मिनट पर वृषभ राशि में प्रवेश करेगा और करीब 45 दिनों तक वृषभ राशि में ही रहेगा। इस गोचर के चलते चार राशियों का ज़बरदस्त फायदा होने वाला है। उनमें से पहली राशि है मेष राशि। आपकी कुंडली के पहले और आठवें भाव के स्वामी मंगल का दूसरे घर में गोचर होगा। ये आर्थिक रूप से अप्रत्याशित लाभ दिलाएगा। करियर में अच्छी प्रगति नजर आएगी। नौकरी पेशा है तो आपको सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। व्यापारी हैं तो प्रतिस्पर्धा के कौशल के साथ अच्छा लाभ प्राप्त करेंगे। धन संचित करने और बचत करने में भी कामयाब होंगे। फिर बात करेंगे वृषभ राशि की। आपकी कुंडली के मंगल सप्तम और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं और आपके अभी पहले घर में ही गोचर करने जा रहे हैं। इस गोचर के चलते लंबी यात्रा का योग बनेगा जो सुखद रहेगी। करियर और नौकरी में उच्च सफलता प्राप्त करेंगे। कारोबारी हैं तो उच्च मुनाफा कमाएँगे। आर्थिक मोर्चे पर आप शक्तिशाली बनेंगे। फिर बात करेंगे कर्क राशि की। आपकी कुंडली के पंचम और दशम भाव के स्वामी मंगल का ग्यारहवें भाव में गोचर होने जा रहा है। ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। संतान पक्ष से शुभ समाचार मिल सकता है। करियर और नौकरी में नए अवसर प्राप्त होंगे और व्यावसायिक मोर्चे पर आपको नए व्यावसायिक ऑर्डर भी प्राप्त होंगे। अब बात करेंगे सिंह राशि की। आपकी कुंडली का चतुर्थ और नवम भाव के स्वामी मंगल का आपके दशम भाव में गोचर होगा। मंगल का ये गोचर आपके सुख सुविधा में वृद्धि करने वाला सिद्ध होगा। साथ ही सौभाग्य की प्राप्ति के संकेत मिल रहे हैं। करियर और नौकरी के मोर्चे पर नए अवसर प्राप्त होंगे जो आपके लक्ष्यों को पूरा करेंगे। कारोबारी है तो व्यापार का विस्तार होगा। जीवन साथी के साथ संबंध पहले की अपेक्षा और मजबूत होंगे। अब बात करेंगे मीन राशि की। आपकी कुंडली के दूसरे और नवम भाव के स्वामी मंगल का तीसरे भाव में गोचर होने जा रहा है। यह गोचर आपके लिए बेहद अनुकूल है जो जीवन में उन्नति और सफलता दिलाएगा। आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। करियर और नौकरी के मोर्चे पर आप नई ऊंचाइयों को प्राप्त करेंगे। व्यवसायिक मोर्चे पर आप नए समझौतों से लाभ होगा। आर्थिक मोर्चे पर आपको ज़्यादा लाभ होगा और अच्छी मात्रा में धन बचत करने में भी कामयाब रहेंगे। जीवन साथी के साथ रिश्ते भी खुशनुमा बनाने में कामयाब होंगे। तो ये थी ऐसी पांच राशियाँ, मीन राशि, सिंह राशि, कर्क राशि, वृषभ और मेष राशि, जिनको के मंगल के इस गोचर से शुभ परिणाम मिलने की पूरी संभावना है और अच्छा लाभ भी मिल सकता है इन राशियों को। धन्यवाद।